हेलो दोस्तों, मैं श्री अपने चैनल Shri D Foods में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ गेहूं के आटे से बनकर तैयार होने वाली ये मेथी की मठरी, जिसे आप बनाकर महीनों स्टोर करके रख सकते हैं। और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनकर रेडी होता है। आप कभी भी इसे बना सकते हैं, लेकिन इस बार आपको पता है कि होली है तो होली पर क्या होता है, सारी चीज़ें मैदे की बनी होती हैं जो कि नुकसानदायक होती हैं। तो आप लोग इस बार क्या करिए, इस बार आप लोग गेहूं के आटे की मठरी बनाइए जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और कहीं से भी वो मैदे की मठरी से कम नहीं लगती। आपको क्या करना है, गेहूं का आटा लेना है और मेथी के पत्ते को काट के अच्छे से आपको धुल लेना है। तो गेहूं का आटा आप दो कटोरी लीजिए तो एक कटोरी आप ले लीजिए बेसन। मेजरमेंट आपको सेम रखना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आप सूजी भी डाल सकते हैं, पर सूजी का इसमें टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता। बेसन और गेहूं के आटे से ही इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा आप इसमें अजवाइन डालिए, थोड़ा सा इसमें कोई मसाला आप ऐड कर सकते हैं। मेरे पास घर में ऐसे ही गरम मसाला पड़ा तो मैंने डाल दिया। थोड़ा सा आपको इसमें नमक ऐड करना, आप इसमें लाल मिर्च पाउडर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा इसमें आपको सफ़ेद तिल ऐड करना है। सफ़ेद तिल का जो, जो वो होता है देखने में भी अच्छा लगता है जब ये बनकर तैयार हो जाती है, और उसके अलावा इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है इसमें। और ये जो सफ़ेद तिल होता है ना, ये जो मेथी होती है ना, मेथी का वो जो कड़वाहट होता है उसको कम करता है। और इसमें आपको घी अच्छे से डाल के मोयम लगा लेना है। उसके बाद से आपने जो ये मेथी के पत्ते काट कर और अच्छे से धुल कर रखे हैं वो आपको इसमें ऐड कर देना है। आप चाहें तो ये मेथी के पत्ते पत्ते थोड़ा सा आप जैसे कि किसी कढ़ाई वगैरह में डाल के कुछ देर आप पका कर भी इसमें डाल सकते हैं, पर ऐसे भी आप डालेंगे तो भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। लेकिन अगर ऐसे आप डाल रहे हैं तो हाथ से आप अच्छी तरीके से इसको इस तरह से मसल लें, ताकि ये जो मेथी के पत्ते हैं इनका जितना मॉइस्चर है, उसके अलावा जिनका जितना भी इनका टाइटपन है, कड़ापन है, वो बिल्कुल एकदम बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद से आपको नॉर्मल पानी से इस आटे को गूँथ लेना है। ये ध्यान रखिएगा, अगर आप इसमें मतलब बहुत ठंडी बना रही हैं तब आप क्या करिए, तब आप हल्का गुनगुने पानी से आप इसे बनाइए। लेकिन अगर आप नॉर्मल मौसम में या गर्मी के मौसम बना रही हैं तब आप इसे क्या करिए, तब आप इसे उससे नॉर्मल पानी से ही आप इसे गूँथिए। और उसके बाद से लास्ट में आपको इसके ऊपर सरसों का तेल थोड़ा सा लगाना है और लगाने के बाद से आपको इस तरह से इसको चिकना कर देना है। और चिकना करने के बाद से आपको इसको ढककर रख देना है। ढककर सिर्फ और सिर्फ पाँच से छः मिनट इसे इसको रखना है, तब तक कि जब तक आपका ये तेल गर्म ना हो जाए। तो तेल को रख देना है अच्छे से गर्म होने के लिए। तो अब हमारा तेल गर्म होने लगा है। अब इसको हमको कम आंच पर ही गर्म करना है, इस बात को हमको ध्यान रखना है। उसके बाद से ये जो हमने आटा रखा था इसको हमको ले लेना है और इसके पेड़े तैयार करने हैं। पेड़े हमको बड़े-बड़े तैयार करने हैं, जैसे हम नॉर्मल घर में रोटियां बनाते हैं ना, उस तरीके से हमको रोटियां बेलकर रेडी करनी है।
तो इसके लिए हमें सूखा आटा स्लैब या फिर चकले या किसी पर भी आप इस तरीके से डालकर आप जैसे नॉर्मल घर में रोटियां बनाते हैं उसी तरह से आपको बेलना है, लेकिन थोड़ा सा रोटियों के साइज़ से थोड़ा बड़ा आप बेलिए। जितना बड़ा आप बेलेंगी उतना ज़्यादा आपकी इसमें मठरी कट मठरी जो है निकल कर आएगी, क्योंकि ये जितना बड़ा रहेगा उतना ही ज़्यादा इसमें जो कटिंग होगी वो कटिंग का स्पेस मिलेगा। आपको ग्लास या कोई भी नुकीला जो आपकी कटोरी हो कुछ भी हो आप इस तरीके से लीजिए, उसके बाद से गोल गोल इन मठरियों को काट लीजिए। और काटने के बाद से आपको इन पे जो फोर्क होता है यानी कि जो कांटे वाला चम्मच होता है जिसे आप लोग चाउमीन खाते हैं और या फिर पास्ता वगैरह खाते हैं, उससे आपको इस पर छेद करना है। सभी जितनी मठरियाँ हैं सभी पे आपको इस तरीके से छेद करना है। आप ये प्रक्रिया काटने से पहले भी कर सकती हैं, काटने के बाद भी कर सकती हैं, ये आप पर डिपेंडेंट है। मैंने, मैं भूल गई थी काटने से पहले इसको करना, तो मुझे ऐसे ही मज़ा आ रहा है करने में। <laughs> तो अब मैं क्या करूँगी, मैं काट कर ही इस तरह से कर दूँगी। तो इससे क्या होगा, इससे अच्छे से इसमें छेद हो जाएगा, जिसके चलते जब मैं इसे तेल में डालूँगी तो ये फूलेगा नहीं, नहीं तो ये पूड़ियों की तरह फूल जाएगा, तो ये मठरी नहीं होगी, पूड़ियाँ हो जाएंगी, यानी मेथी की पूड़ियाँ हो जाएंगी। इस बात का हमको खास ख्याल रखना है। तो देखिए सारी सारी मठरी हमने बना ली है। अब हम इसमें जो हमारा तेल है इसमें हम मठरी को तल लेंगे। आँच को हमको बिल्कुल कम रखना है, तेल जो है वो कम आंच पर ही अच्छे से गर्म होना चाहिए, इस बात का हमको ध्यान रखना है, क्योंकि आंच अगर हम बहुत तेज़ रखेंगे या हाई रखेंगे या मीडियम रखेंगे तो ये गेहूं के आटे का है, इसलिए क्या हुआ बिल्कुल करारा नहीं बनेगा। जैसे जैसे मैदे के आटे का बनता है ना करारा सा, वैसा नहीं बनकर रेडी होगा। तो इस बात का हमको विशेषकर ध्यान रखना है कि आँच को हमको बिल्कुल भी हाई नहीं करना है। और अगर आप लोगों को मेरी बनाई हुई मठरी की रेसिपी पसंद आ रही है तो आप लोग प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और अधिक से अधिक लोगों में शेयर कर दीजिए। और हाँ, अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियोज़ आप लोगों को नोटिफिकेशन के रूप में प्राप्त होते रहे। तो आप देख सकते हैं देखने में कितना अच्छा लग रहा है और मेरी लगभग सारी सारी मठरियाँ देखिए बनकर रेडी भी हो गई हैं। आप ये देख सकते हैं देखने में ही क्रिस्पी लग रहा है और ये खाने में तो अजब, मतलब बिल्कुल गजब का इसका टेस्ट था। आ, जितने लोगों के पास सामने मैं ले गई सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो इसलिए मैंने सोचा कि आप लोग के साथ भी इस रेसिपी को शेयर की जाए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी होती है और सबसे अच्छी बात है हेल्दी है, क्योंकि गेहूं के आटे से बनकर रेडी हो रही है। इसे मैदा वगैरह का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं किया गया है। तो आप इस होली पर इस वाली रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। आप जिसके भी सामने ले जाएंगे बहुत खुशी खुशी खाएगा, क्योंकि हेल्दी चीज़ें आजकल सभी लोग खाना पसंद करते हैं। तो ये सारी सारी मठरियाँ हम निकाल ले रहे हैं। आप देखने में देख रहे होंगे कितनी अच्छी लग रही हैं मेरी मठरियाँ। और अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई है तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी है। और हाँ, अधिक से अधिक लोगों में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और देखिए हम इसे तोड़ कर भी दिखा दे रहे हैं, देखिए कितनी अच्छे से ये टूट रही है। तो चलिए चलते हैं और मिलते हैं आप सभी लोगों से अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much मेरा वीडियो पे पूरा देखने के लिए। Happy Holi, enjoy your day.